अउद्यों की दुरुष्टी से उप्पयुक्त सुक्ष्म जिवों के वैशिष्ठों का अध्यन। विद्यार्थियों, जीव शास्त्र में हम विविद सजीव और उनके बारे में सीखते हैं। लेकिन सजीवों में बहुत विविधा होने के कारण जीव शास्त्र में उपशाखा होती है। सुक्ष्म जीव शास्त्र उनमें से एक है। इस शाखा में सुक्ष्म जीवों का अध्यन किया जाता है। इस प्रयोग में हम विविद सुक्ष्मजीव और उनके उपयोगों का अध्यान करेंगे। सुक्ष्मजीव हमारी लिए बहुत उपयोगी होते हैं। अन्न बनाते हुए, दवाईयां बनाते हुए, ड्रेनेज और महला प्रक्रिया में चर्म उद्योग आधी के लिए सुक्ष्मजीव का उपयोग होता है। इन मेंसे कई सुक्ष्मजीव के बारे में हम जानकारी लेंगे। इस प्रयोग के लिए संयुक्त सुक्षमदर्शी, स्ट्रेप्टोकोकाय थर्मोफिलिस, लाक्टोबैसिलस असिडोफिलिस, साक्रोमाईसी सेरिवेसी, असिटोबैक्टर, अस्परजिलस ओराईजी के कायम स्वरूपी स्लाइड्स चाहिए. स्लाइड्स का निरिक्षन करके, हर एक सुक्षमजीव कौन से उद्योग में उपयोगी होता है, इसकी जानकारी लेकर लिखें. सुक्षमजीवों का नाम, प्रकार, विशेष्टा. स्ट्रेप्टोकोकास थर्मोफिलिस, ग्राम पॉजिटिव सुक्षमजीवों है, दुग्द व्यवसाय में इनका पड़े पैमाने पर उपयोग होता है, योगर्ट, मोजरेला, चीज, इनके लिए भी उपयोग होता है. लेक्टोबैसिलस एसिडोफिलस, ग्राम पॉजिटिव सुक्षमजन्तु, पचन सुधारने के लिए उपयोग में लाए हुए प्रोबायोटिक्स में और दुग्द व्यवसाय में उपयोग किये जाते हैं. सैक्रोमाइसिस सेरिवीसी, कवग का प्रकार है, बेकरी व्यवसाय मद्द्यार कवाले पेयर तयार करने में उपयोग होता है. असिटो बैक्टर, ग्राम निगेटिव सुक्ष मजन्तू, असिटिक असेड बड़ी मात्रा में बनाने के लिए किन्वन क्रिया शुरू करने के लिए उपयोग करते हैं. अस्परजिलस ओराइजी, कवग का प्रकार है, सोया सॉस, राइस विनिगर बनाने के लिए उपयोग करते हैं. मद्यारक वाले पे ये तयार करने के लिए भी उपयोग होता है. के लिए बनाने के लिए बनाने के लिए बनाने के लिए भी उपयोग करते हैं.